हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। Guys, Tata women's premier league का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा। ये मुकाबला कब खेला जाएगा? तो ये मुकाबला आप लोगों को 24 फरवरी को शाम साढ़े सात बजे देखने को मिल जाएगा, जो कि Bengaluru women's versus UP Uttar Pradesh women's के बीच में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। यार मैं आरसीबी का खुद भी बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, चाहे वो मेंस क्रिकेट हो गई या फिर वुमेंस क्रिकेट, जो कि पिछले साल से डब्ल्यूपीएल चल रहा है। मैं चाहूँगा यार वुमेंस इस बार खाता खोलें। पिछले साल स्टार्टिंग की डब्ल्यूपीएल की बात बता रहा हूँ, बेंगलोर की वुमेंस पाँच मैच हार गई थी। उम्मीद है इस बार बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करे और फाइनल भी ले जाए। यार मैं तो चाहूँगा एक बार फाइनल यार दिलवा दे भाई, वुमेंस ही दिलवा दे, मेंस तो दिलवा नहीं पाते हैं, फिर भी मेंस भी दिलवाने का ट्राई करेंगे अगर एक बार क्या मालूम वुमेंस से खाता खुल जाता है तो। अच्छा, जो चीज़ें होंगी आप लोगों को फाइनल जो भी चीज़ें होंगी वो सब telegram पे बताया जाता है, तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स को चेक कर लेना, लिंक होगा, लिंक वर्क ना करे तो Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। चार नवंबर का आना तो पिंड मैसेज होगा, क्योंकि आफ्टर टॉस जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट होता है यहीं पे दिया जाता है। और ये मत देखो कि चैनल छोटा है बड़ा है, क्योंकि जो चीज़ें होती है ना, नॉलेज होती है, जो अच्छी बातें होती है ना, वो मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्कूल में ही बताया जाता, वो आपको कोई भी इंसान ज़िंदगी में कब सिखा कर चल जाए, ये चीज़ बहुत मैटर करता है। तो एक बार आप आओ, जो चीज़ें मैं समझाता हूँ अगर आप अच्छे से समझोगे ना, तो मैं और मेरे जितने पुराने यूज़र्स हैं जानते हैं कि हम लोगों का फैंटेसी में क्या कुछ विनिंग रेशियो चलता है, विनिंग परसेंटेज चलता है। लाखों करोड़ों की बात नहीं करता हूँ, बस इतना कहता हूँ कि जिससे कि आप लोगों का कम से कम खर्चा तो फैंटेसी में निकलवा ही सकता हूँ। ज़रा यहाँ पे ध्यान देना, आप लोगों को पहले वेन्यू बताता चलूँ मैं। तो बेंगलुरु के ग्राउंड पे आज पहला मैच भी खेला जाएगा। अभी वो मैच स्टार्ट नहीं हुआ है, यहाँ पे देख सकते हो टाइमिंग चल रहा है, तभी मैं दूसरे मैच की वीडियो को यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस मैच में क्या होता है ये चीज़ जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्टार्टिंग के ज़्यादातर मुकाबले बेंगलुरु के ही ग्राउंड पे खेले जाएंगे। तो ये मैच को मैं ऑब्जर्व करूँगा। अब ये मैच का अगर वेट करूँगा तो लेट हो जाएगा, क्योंकि नाइट में मैच ख़त्म होगा, फिर वीडियो रिकॉर्ड करनी पड़ेगी लेट नाइट से, तो आप लोगों को मतलब वीडियो देने में मुझे दिक्कत होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा रात हो जाएगी। तो इस वजह से वीडियो पहले मैं रिकॉर्ड कर लेता हूँ, ठीक है। आओ आप लोगों को चीज़ें समझा देता हूँ यहाँ से, आ, कुछ समरी बताऊँगा जिसको कि आप लोगों को नोट कर लेना है, कॉपी कलम लेकर बैठ जाना, या तो फिर आप लोग अच्छे से समरी समझते रहना जो चीज़ें मैं बताऊँगा, ठीक है। तो रिसेंट फॉर्म में पिछले साल का है, आप चाहो तो देख सकते हो, पाँच में से दो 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 मैच दोनों टीम पिछले पिछले साल पिछले लेटेस्ट पाँच में से दो दो मैच जीत के आ रही है, ठीक। हाँ, वेन्यू वही देखो, चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु का ग्राउंड रहने वाला है, जो कि गुड फॉर बॉलिंग विकेट बताया जा रहा है। लेकिन जैसे कि मैंने कहा है, पहला मैच देखना बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि पहला मैच सेम इसी ग्राउंड पे खेला जाएगा। बॉलिंग में भी स्पिनर्स जो हैं, जो कि स्पिन गति की बॉलिंग करते हैं, वो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, T twenty cricket, women's cricket और टी टेन क्रिकेट मैटर नहीं करता है कि बॉलर्स किस प्रकार के हैं, because जो भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी होते हैं वो तो ऑलराउंडर ही होते हैं। ओवरकास्ट कंडीशन बताया जा रहा है, बट I think बारिश नहीं होनी चाहिए और उम्मीद करूंगा कि ना हो बारिश। पिछले पाँच मैचों में इक्यासी औसतन यहाँ पे एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर बनता है। बयालीस टोटल विकेट गिरे हैं, जहाँ पे सोलह विकेट फास्ट बॉलर्स ने लिए हैं, वहीं छब्बीस विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं। तो स्पिनर्स को आप लोगों को फेवर करके चलने वाला है। I think spinners यहाँ पे in compare of fast bowler ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस करके दे सकते हैं। और पिछले पाँच सालों में हेड टू हेड, वैसे तो ये दूसरा ही एडिशन है, टोटल दो ही मैच खेले गए हैं। एक एक मैच पिछले साल दोनों टीमों ने वोन किया था। बाकी टॉप पिक्स वगैरह हैं जो कि बहुत सारे लोग आप लोगों को यहाँ से बताते हैं, आप चाहो तो देख भी सकते हो। खैर I think अभी ये कोई ज़्यादा मैटर नहीं करने वाला है। समरी समझ लो क्या करना है। पहले तो देखो बेंगलुरु जो ग्राउंड है वो रॉयल चैलेंजर बैंगलोर वुमेन्स का होम ग्राउंड रहने वाला है, तो सेवेंटी परसेंट चांसेस आप मान के चलोगे कि बैंगलोर की टीम ही मैच को वोन करे, क्योंकि होम ग्राउंड है तो थोड़ा सा फेवर मिल सकता है। उसके बाद बॉलर्स को आप लोगों को अच्छे खासे अपने टीम में लेके चल रहे हैं, वैसे तो ऑलराउंडर्स ही वो सारे काम करने वाले हैं। मैं आपको बता दूंगा कौन बॉलर्स आपको तीन से चार ओवर करके बॉलिंग दे सकते हैं। बाकी उसमें भी स्पिन बॉलर को आप लोगों को फेवर करके चलना है क्योंकि रन कम बनता है। तो ये दो तीन चीज़ें अगर आप जान जाओगे तो बहुत अच्छा आप लोग विन करके निकलने वाले हो। तो इसी के बेस पे बात करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर ऑप्शन। तो एलिसा हीली, ऋचा घोष, दो विकल्प आपको देखने को मिल रही हैं। अगर क्वालिटी वाइज बात किया जाए, एक्सपीरियंस वाइज बात किया जाए तो एलिसा हीली बहुत आगे है, लेजेंड है ये भाई, ये बहुत आगे क्रिकेटर हो जाती है। ऋचा घोष इनके आसपास भी नहीं आती हैं, ठीक है। लेकिन ऋचा घोष अच्छी खिलाड़ी है। पिछले कुछ सालों में हम लोगों ने देखा है कि इंडियन टीम के लिए भी इन्होंने परफॉर्मेंस किया है। चार नंबर पर ऋचा घोष खेलती हैं, आप लोगों को हेली ओपन करते हुए दिख जाएंगी। तो फिलहाल देखो मैं एलिसा हीली को अपने टीम में ट्राई करूंगा। दो विकेट कीपर ले जाना ना थोड़ा रिस्की हो जाएगा क्योंकि रन कम बन रहा है, बस अस्सी रन यहाँ पे ग्राउंड का रिकॉर्ड बता रहा है, तो इस वजह से अस्सी रन बन रहा है भाई। अगर पंद्रह रन भी कोई विकेट कीपर कर दे तो उससे क्या हम लोगों को लाभ मिल सकता है। तो इस वजह से एक ही विकेट कीपर ले जाइए। जो लोग रिस्क लेने के शौकीन है वो ऋचा घोष को ले सकते हैं, जो लोग सेफ खेलना चाहें एलिसा हीली को ले सकते हैं। फिलहाल के लिए मेरे टीम में हीली जगह बना रही है, ऋचा घोष को भी लोग तो दोनों को ही ले जा रहे हैं। सत्तर फीसदी ऋचा घोष का भी प्लेयर परसेंटेज है, मतलब कि आप लोगों को स्मॉल लीग में दोनों ही इकट्ठे दिख सकती हैं। लेकिन मैं कहूँगा बेवकूफ़ी हो जाएगा स्मॉल लीग में दोनों को ले जाना, एक ही को ट्राई करना और उसमें भी हीली सेफ में है, हीली को मैं अपनी टीम में ले जा रहा हूँ। खैर बात करते हैं बैटिंग सेक्शन से। स्मृति मंधाना और वुमेन्स क्रिकेट की विराट कोहली कहा जाता है इनको, ओपन करने वाली है इंडियन टीम की तरफ से, बहुत ही मशहूर ओपनर है, बहुत टैलेंटेड खिलाड़ी हैं।
और ये मेरे टीम में जगह बनाने वाली हैं। उसके बाद डैनिया वाइट यूपी वुमेन्स के तरफ से ये भी आप लोगों को ओपन करने वाली हैं, ठीक है। अगर क्वालिटी वाइज बात किया जाए तो स्मृति मंधाना मेरे टीम में जगह बना रही है। डैनिया वाइट को जो लोग चाहें अपने टीम में बिल्कुल ले सकते हैं, रिस्क टेकर चाहें तो डैनिया वाइट को ले सकते हैं। ग्रेस हैरिस ये लड़की आप लोगों को पाँच नंबर पर बैटिंग करती हुई दिख जाएगी। या तो ऐसे समझो अगर यूपी वुमेन्स की टीम ना अच्छा स्टार्ट दे देती है और इनको फिनिशिंग की ज़रूरत पड़ेगी ना तो ग्रेस हैरिस की बैटिंग क्रम ऊपर भी हो सकती है, जैसे कि कैरन पोलार्ड, महेंद्र सिंह धोनी है, क्योंकि ये फिनिशर का भूमिका अच्छा निभाती हैं, प्लस ये अपने टीम के तरफ से ना बॉलिंग भी करती हुई दिख सकती हैं। अभी मैं आप लोगों को बता दूंगा कि कितने विकल्प के तौर पर ये खेलेंगे, लेकिन जहां तक मेरी ओपिनियन है ज़्यादा नहीं तो कम से कम दो ओवर की बॉलिंग करके दे सकती हैं, क्योंकि इस साल इस साल इन्होंने बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस किया है। कहाँ पे और डब्ल्यू क्या नाम है W B B L women's Big Bash League में इनका बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस था, शतक भी मार रही थी, विकेट भी ले जा रही थी, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, मैं अपने टीम में इनको लूंगा। बैटिंग क्रम तो वैसे प्रॉपर पाँच नंबर पर रहने वाला है, लेकिन जो बॉलिंग से एडवांटेज है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी इनको बता बना देता है। मेघना नीचे खेलेंगी, आप चाहो तो ले सकते हो। I think अब यहाँ से कोई भी सेफ में नहीं है स्मॉल लीग के नज़रिए से, तो दो बैट्समैन को मैं अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ, जहाँ पे हैरिस तो एक ऑलराउंडर खिलाड़ी है, मंधाना प्रॉपर बैट्समैन है, आप चाहो तो वायट के साथ भी जा सकते हो, क्योंकि वुमेन्स बिग बैश लीग में औसतन ये तीस पॉइंट दे ही दे रही थी। I think Melbourne Renegades women's के तरफ से खेलती हैं डैनिया वाइट, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन इंपॉर्टेंट सेक्शन है, यहीं पे सारी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, जहां से एलिसा पेरी को मैं अपने टीम में जरूर ट्राई करूंगा। वन डाउन टू डाउन खेलेंगी, प्लस तीन से चार ओवर बॉलिंग करेंगी, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, ज़्यादा नहीं सोचना है। डिवाइन ओपन करेंगी, आप लोगों को चार ओवर की बॉलिंग करके दे सकती हैं, चार नहीं तो तीन ओवर की बॉलिंग एक्सपेक्ट करके चल सकते हो। ताइला मगरा, ये भी देखो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया ग्रेस हैरिस यूपी के तरफ से है ना, सेम यूपी के तरफ से ताइला मगरा भी उसी नेचर के खिलाड़ी हैं। इनका वैसे प्रॉपर बैटिंग क्रम नंबर छः पर रहता है, लेकिन अगर अच्छी शुरुआत मिल जाएगी तो हो सकता है इनको टीम प्रमोट कर दे। इनसे मैं चार ओवर एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, फिर भी दो ओवर की बैटिंग करके दे सकते, सॉरी बॉलिंग करके दे सकती हैं, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। दीप्ति शर्मा आप लोगों को चार नंबर या पाँच नंबर पर बैटिंग करेंगे, प्लस कोटे के चार ओवर I think complete करने चाहिए, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। चमारा अटापट्टू इस सीजन बहुत ही बेहतर इस लड़की ने परफॉर्मेंस किया है डब्ल्यू बी बी एल में, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, चार ओवर की आप लोगों को बॉलिंग करके देनी चाहिए और ओपन भी करने चाहिए, ठीक है, यूपी के तरफ से इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, टीम में जगह बना ले रही हैं। नाइनडेन डी क्लर्क अगर खेलेंगे तो छः नंबर पे बैटिंग करती हैं, बॉलिंग भी कर सकती हैं। साउथ अफ्रीका टीम की एक होनहार ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं। सोफी मोलिनिक्स भी एक ऑलराउंडर खिलाड़ी हैं जो कि वुमेंस बिग बैश लीग में मेलबर्न रेनेगेड्स वुमेंस की तरफ से खेलती हैं, लेकिन I think ये दोनों चांस ना मिले और नीचे से कोई सेफ में है नहीं, तो ये फिलहाल के लिए मैं पांच ऑलराउंडर अपनी टीम में लेके जा रहा हूं जो कि बैटिंग बॉलिंग सभी काम करने वाले हैं। तो ये पांचों मस्ट पिक वाले हैं स्मॉल लीग में, बिल्कुल किसी को भी मत ड्रॉप करना।
बॉलिंग सेक्शन से देखो सोफिया क्लिस्टन, वैसे ये भी ऑलराउंडर खिलाड़ी है, बैटिंग भी बहुत जानदार ये लड़की करती है, बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी है। रेणुका सिंह ठाकुर अगर देखो फर्स्ट बॉल करे बैंगलोर वुमेन्स की टीम तो आप अपनी टीम में इनको ले लेना, because ये डेथ स्पेशलिस्ट हैं। लेकिन पिच पे क्या होता है, पिच पे स्पिनर्स को ज़्यादा विकेट मिलता है और ये फास्टर हैं, तो हो सकता है सेकेंड इनिंग के बॉलिंग में मैं अपनी टीम से इनको ड्रॉप कर दूं। फर्स्ट इनिंग के बॉलिंग में फिर भी ये डेथ में बॉलिंग कर सकती हैं जहां पे एडवांटेज मिल सकता है, लेकिन सेकेंड इनिंग के बॉलिंग में हो सकता है मैं रेणुका सिंह ठाकुर को ड्रॉप करके किसी और अन्य बॉलर को अपनी टीम में ट्राई कर लूँ। फिलहाल देखो सोफिया क्लिस्टन किसी भी इनिंग में लड़की ये बॉलिंग करें इंपॉर्टेंट है, because इनके पास बैटिंग से भी बहुत अच्छी एबिलिटी है, कई बार ये हिटिंग करने ऊपर भी आती हैं। जॉर्ज वर्गम को टीम में ट्राई कर लो, ऑलराउंडर खिलाड़ी है, ये भी लड़की एक ऑलराउंडर खिलाड़ी है, बॉलिंग ऑलराउंडर मान के चल सकते हो, किसी भी इनिंग में बॉलिंग करें इंपॉर्टेंट है। अब जो ग्यारहवां खिलाड़ी है गायकवाड़ है, राजेश्वरी गायकवाड़ ही है। अगर देखो सेकंड बॉल करेंगी ना तो हो सकता है सारी दुनिया रेणुका सिंह ठाकुर के साथ जाएगी, मैं गायकवाड़ को अपनी टीम में ट्राई कर लूँ सेकंड बॉल में। कैट क्रॉस खेलेंगे तो इनको भी अपनी टीम में मैं ट्राई कर सकता हूँ, इनको कब ट्राई करना, फर्स्ट इनिंग के बॉलिंग में आप इनको ट्राई करके चल सकते हो। फिलहाल के लिए देखो सेफ्टी पर्पज से रेणुका सिंह ठाकुर मेरी टीम में जगह बना रही हैं। आप चाहो तो डेनिया वाइट को यहाँ से टीम में ट्राई कर सकते हो, आप चाहो तो ऋचा घोष को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, लेकिन एक विकेट का 25 पॉइंट ईजिली मिल सकता है। तो अगर ठाकुर एक विकेट ले लेती हैं तो कम से कम 30 पॉइंट तो मैं इनसे एक्सपेक्ट करके चल ही रहा हूँ। और मुझको नहीं लगता है कि वायट 25 रन 30 रन कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। सेम ऋचा घोष के बारे में भी मेरी ओपिनियन है, आपको क्या लगता है, आप अपने टीम में खिलाड़ी को ले सकते हो आप अपने सोच के अकॉर्डिंग, ठीक है। बात करते हैं दोस्त कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो एलिसा पेरी वन डाउन खेलेंगी, तीन ओवर की कम से कम बॉलिंग करके चल सकती है, मेरी कैप्टन रहने वाली है। वीसी के तौर पे सोफी डिवाइन ओपन आएंगी, प्लस आप लोगों को दो से तीन ओवर ये भी बॉलिंग देनी चाहिए, तो इनको मैं वीसी बना के चल रहा हूँ। मगरा के साथ जा सकते हो, अट्टू पट्टू के साथ जा सकते हो, दीप्ति शर्मा के साथ जा सकते हो, ऊपर से मंधाना के साथ जा सकते हो। और फिलहाल के लिए कुछ इस प्रकार की टीम मेरी बनकर रेडी हो रही है। जहां पे देखिएगा तो कैप्टनसी मैंने पैरी को दिया हुआ है, वीसी के तौर पर डिवाइन के साथ गया हूँ। ये तीनों ऑलराउंडर में से सीवीसी किसी को कर सकते हो, मंधाना को कर सकते हो। मंधाना को इस वजह से कहूंगा कि मत करना, क्योंकि अगर बैटिंग से फ्लॉप हो जाएंगी तो फिर बॉलिंग नहीं करती है, तो हैरिस को कर दो, इनसे सेफ लग रही है मुझे। सोफी एक्लेस्टन को कर सकते हो भैया, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। अब थोड़ा एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ, वीडियो देखो इंपॉर्टेंट है, अगर जो लोग वीडियो देख रहे हैं उम्मीद करता हूँ मैं कि वो बातें भी मेरी समझ रहे होंगे। यूपी की तरफ से जो बॉलर्स खेलेंगे और जो लगता है मुझे कि अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं, तो एक्लिस्टन के चार ओवर मान के चल सकते हो, दीप्ति शर्मा के चार ओवर मान के चल सकते हो, आ, उसके बाद बता रहा हूँ आप लोगों को ताइला मगरा के कम से कम दो ओवर मान के चल सकते हो, अट्टा पट्टू के भी ज़्यादा नहीं तो कम से कम दो ओवर की बॉलिंग मान के चल सकते हो, गायकवाड़ खेलेंगे तो तीन से चार ओवर की बॉलिंग मान के चल सकते हो, ग्रेस हैरिस भी दो से तीन ओवर की बॉलिंग मान के चल सकते हो। तो ये जो है ना खिलाड़ी, ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, आप लोग इन लोगों पे थोड़ा रोटेशन करना, ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक ला सकते हो। और कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा, और जो खेलेगा मैं बता दूंगा कितने विकल्प के तौर पे खेल रहा है, क्या उसकी बॉलिंग डालने के चांसेस है नहीं है। अगर सेम बैंगलोर वुमेन्स की तरफ से आप लोगों को चीज़ें बताऊं तो इनके तरफ से जो बॉलर्स अच्छी खासी ओवर की बॉलिंग कर सकते हैं, पहले यहाँ से प्लेयर को अनसेलेक्ट कर दूं मैं, आ, हाँ आता हूँ बैंगलोर वुमेंस पे। तो इनके तरफ से भैया रेणुका सिंह ठाकुर चार ओवर की बॉलिंग करनी चाहिए, जॉर्ज वर्गम करनी चाहिए, पैरी कम से कम तीन ओवर मान के चल सकते हो, डिवाइन भी तीन मान के चल सकते हो, मोलिनिक्स खेलेंगी तो चार मान के चल सकते हो। आ, आ, और बाकी देखो कैट क्रॉस खेलेंगे तो कर सकती हैं, पटेल खेलेंगे तो कर सकती हैं। वुमेंस क्रिकेट में ना देखो श्योरिटी के साथ बताना बहुत मुश्किल होता है भाई कि चार ओवर की बॉलिंग कौन लड़की करेगी, क्योंकि बहुत सारे विकल्प खेलते हैं, ग्यारह खिलाड़ी खेलते हैं, आठ नौ खिलाड़ी दस खिलाड़ी वो ऑलराउंडर लेकर खेलते हैं। तो इस वजह से फिर भी मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि जो मुझे लगता है वुमेंस क्रिकेट, कोई भी क्रिकेट होता है हम लोग पूरी शिद्दत से कवर करते हैं, तो अपना भाई साल भर का एक्सपीरियंस रहता है कि कौन खिलाड़ी कब किस फॉर्म से आ रही है, कौन क्या बॉलिंग कर सकती है, तो उसके बेस पे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। बाकी आफ्टर टॉस जो भी फाइनल अपडेट, फाइनल टीम और जो भी मतलब प्लेइंग इलेवन आएगी उसके बेस पे मैं आप लोगों को बताऊंगा कौन खिलाड़ी की क्या चांसेस है बैटिंग बॉलिंग करने की। तो उसके लिए telegram का चैनल आप लोगों के लिए बना ही हुआ है, बिल्कुल फ्री है। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स चेक कर लेना, लिंक होगा, लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। चार नवंबर का पिंड मैसेज चेक कर लेना, आना तो बस ये दो काम करना है आप लोगों को। बाकी कमेंट करके बताओ आपकी फेवरेट टीम कौन सी है, कौन सी टीम को आप सपोर्ट करने वाली। मेरी तो आरसीबी वुमेन्स की टीम रहने वाली है। आप यूपी वाले हो क्या? हूँ तो मैं यूपी से, लेकिन विराट कोहली की टीम मेरी फेवरेट है। बाकी आप बताना आपकी टीम कौन सी है। और बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।